नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो सूचना सहायक भर्ती से रिलेटेड मोस्ट इंपोर्टेंट mcq की सीरीज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास 22, तो क्वेश्चन नंबर 27 से स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी केस सेंसिटिव ऑपरेटिंग सिस्टम है? केस सेंसिटिव जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कौन सा है यहाँ पे? तो केस सेंसिटिव जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो होता है यूनिक्स। मतलब यूनिक्स जो होता है सीयूआई ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित है। निम्नलिखित में से कौन सी डॉस कमांड ग्राफिक रूप से किसी ड्राइव या पाथ की डायरेक्टरी संरचना को प्रदर्शित करती है? तो डायरेक्टरी संरचना को जो प्रदर्शित करती है वो कौन सा है ऑप्शन यहाँ पे? यहाँ पे जो डायरेक्टरी करता है सर वो है ट्री। ट्री टोपोलॉजी होती है, जैसे ही ये डायरेक्टरी एक के अंदर एक डायरेक्टरी बनाती रहती है। डाउनलोडिंग एक प्रक्रिया है जिसमें फाइल को ले जाया जाता है। तो मतलब डाउनलोडिंग एक प्रोसेस होती है, जो एक प्रक्रिया होती है जो फाइलों को कहाँ पे ले जाती है ये। तो ये ध्यान रखें आप यहाँ पे, ये जो होता है वेब सर्वर से लोकल मशीन पर ले जाती है, मतलब सही आंसर रहेगा बी। निम्नलिखित में से कौन सा फाइल फॉर्मेट सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम है स्वतंत्र रूप से डॉक्यूमेंट का विश्वसनीय अदला बदली करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो डॉक्यूमेंट के अदला बदली के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है वो कौन सा होता है? वो होता है पीडीएफ। पीडीएफ फॉर्मेट जो होता है ये क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है। पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट जिसमें कुछ भी चेंजेस नहीं किया जाता है, डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्य और असत्य कथन बताना है यहाँ पे। तो सत्य असत्य कथन कौन सा है यहाँ पे देखते हैं। पीडीएफ फाइल फॉर्मेट का आविष्कार माइक्रोसॉफ्ट द्वारा किया गया, बिल्कुल गलत, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा नहीं किया गया था। पीडीएफ फाइल में लिंक और बटन शामिल नहीं हो सकते, बिल्कुल हो सकते हैं, और इसने बोला नहीं हो सकते। तो यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा डी, दोनों कथन यहाँ पे असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्य असत्य कथन बताना है, यहाँ पे दो कथन दे रखे हैं। तो यहाँ पे भी हम देखते हैं इस कथन में क्या कहा है कि ई एक्स फैट, मतलब फैट का एक वेब संस्करण जो फ्लैश मेमोरी के लिए अनुकूल होता है, बिल्कुल फैट जो होता है फाइल एलोकेशन टेबल जो मेमोरी में यूज होता है, तो बिल्कुल राइट है ये। फैट 32 माइक्रोसॉफ्ट द्वारा पेश किया गया था, बिल्कुल फाइल एलोकेशन टेबल जो 32 है ये माइक्रोसॉफ्ट द्वारा पेश किया गया था। तो ये दोनों कथन यहाँ पे ट्रू है। 32 का सही आंसर रहेगा सी। निम्नलिखित में से कौन सा डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट के किसी भी भाग की प्रतिलिपि बनाने की अनुमति देता है? प्रतिलिपि का मतलब होता है जो फोटोकॉपी की जाती है वो कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पे? तो वो होगा कॉपी एंड पेस्ट किया जा सकता है। कॉपी एंड पेस्ट ऑप्शन जो होता है वो यहाँ पे यूज किया जाता है।
एम एस वर्ड में जब आप किसी लाइन को टेक्स्ट से भर देते हैं तो अपने आप अगली लाइन में चले जाने वाले को क्या कहा जाता है? तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है वर्ड रैप कहा जाता है। कस्टमाइज टेक्स्ट जिसे वर्ड प्रोसेसर डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज के शीर्ष पर, मतलब पेज जो होता है इस पेज के जो शीर्ष पर जो कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है? फुटर, फुटनोट, हेडर या टाइटल। तो इसे जो कहा जाता है क्या कहा जाता है? हेडर कहा जाता है। टॉप में हमेशा हेडर होता है और बॉटम में हमेशा फुटर होता है। एम एस वर्ड में स्पेलिंग कमांड चुनने की फंक्शन की बताइए, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर। तो यहाँ पे ध्यान रखें स्पेलिंग कमांड की जो शॉर्टकट की होती है वो होती है एफ सेवन, सही आंसर आएगा डी। और एफ वन हमेशा ध्यान रखें कौन से प्रोग्राम के लिए, हेल्प के लिए। एफ टू ध्यान रखें रीनेम के लिए, और एफ फाइव के तीन चीज़ ध्यान रखनी है इसमें आपको, एक तो गो टू कमांड, और एक ध्यान रखना आपको रिफ्रेश कमांड, और एक ध्यान रखना है स्लाइड शो। तो ये तीन ऑप्शन जो होते हैं एक ही की के हैं। एम एस वर्ड में रीडू रिपीट की शॉर्टकट की क्या है? तो ध्यान रखें रिपीट की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल वाई रीडू आंसर। और ये अंडू जो होता है कंट्रोल जेड, और कंट्रोल डी जो होता है डुप्लीकेट स्लाइड की होती है। डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट की क्या होती है? Control D. Control R align right के लिए, तो ये अलाइनमेंट होता है। अलाइनमेंट फोर टाइप के होते हैं, ध्यान रखें लेफ्ट, राइट और सेंटर और जस्टिफाइड। लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाइड। तो यहाँ पे हम मैंने यहाँ पे चारों ऑप्शन लिख दिए। तो लेफ्ट के लिए कंट्रोल के साथ एल यूज किया जाता है, सेंटर के लिए कंट्रोल के साथ ई यूज किया जाता है, और जस्टिफाई के लिए कंट्रोल के साथ जे यूज किया जाता है। सत्य असत्य कथन बताना है यहाँ पे। तो थर्टी एट का सही आंसर देखते हैं क्या होगा। थर्टी एट का जो सही आंसर आएगा तो पढ़ते हैं। एम एस वर्ड में चयनित टेक्स्ट या पैराग्राफ के पीछे पेस्ट को कलर के लिए शेडिंग का उपयोग कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, राइट। एम एस वर्ड में बहुस्तरीय सूची का समर्थन नहीं किया करता है, बिल्कुल करता है, मतलब बहुविकल्पीय मल्टीपल क्वेश्चन का आप यूज कर सकते हो, इसने बोला नहीं तो यहाँ रॉन्ग। तो मतलब पहला कथन सत्य और दूसरा असत्य है, तो मतलब सही आंसर आएगा बी। अमान्य सेल के संदर्भ होने पर निम्नलिखित में से कौन सी त्रुटि दिखाई देती है? असामान्य अमान्य जो सेल होता है, जो अमान्य सेल होता है वो कौन सा होता है? वो होता है हैज रेफरेंस, मतलब सही आंसर आएगा डी। पांचवें रो और छत्तीसवें कॉलम को जोड़ने पर एक्सेल का सेल पता बनता है। तो मैंने पहले बोला था पहले कॉलम आएगा फिर रो आएगी, तो हमेशा ध्यान रखें पहले कॉलम कहाँ पे, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। तो हमको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा थर्टी सिक्सवा कॉलम कौन सा है। छब्बीस तक जो करेक्टर आता है वो अपना जेड आ गया। छब्बीस के जस्ट जेड के बाद क्या आता है, आप ध्यान रखें वापस अल्फ़ाबेट का ए से स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर्टी का जो सही आंसर आएगा, फोर्टी का सही आंसर आएगा सी ए जे फाइव, सही आंसर आएगा ए जे फाइव।
Cell range A ten, A B ten और एफ ए एफ फोर्टीन में कुल संख्या कितनी होगी? तो आप इसको कैलकुलेट जरूर करें, तो सही आंसर रहेगा इसका बी ट्वेंटी फाइव। सही आंसर फोर्टी वन का रहेगा बी। एक्सेल फॉर्मूला में I N T one twenty five point nine का मान क्या होगा? तो इंटीजर का मतलब होता है पॉइंट के बाद वाली वैल्यू नहीं आएगी, तो यहाँ पे जो सही आंसर आएगा फोर्टी टू का वो रहेगा वन ट्वेंटी फाइव। सही आंसर आएगा सी। जब सापेक्ष अनुपात या अंश पूर्णतः स्पष्ट रूप से दिखाना हो तो निम्नलिखित में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है चार्ट? तो इसमें से कौन सा चार्ट सबसे उपयोग होता है? वो होता है पाई चार्ट, जो पॉजिटिव वैल्यू के लिए यूज किया जाता है। एक्सेल फॉर्मूला ओड माइनस टू फिफ्टी फोर का मान क्या होगा? मतलब ओड बताना है और एक होता है इवन। तो यहाँ पे जो फोर्टी फोर का जो सही आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव, मतलब टू डबल फाइव, क्योंकि यहाँ इससे मिलता जुलता यही रहने वाला है, क्योंकि इससे अधिक होगा ना कि कम। एक्सेल समीकरण two fifty six eight multiply four minus fourteen two का मान क्या होगा? तो आप देख सकते हैं आठ दूनी इसको डिवाइड किया, आठ दूनी सोलह, आठ थ्री चौबीस, फिर आठ दूनी सोलह बत्तीस, फिर यहाँ पे multiply four minus fourteen divide by two से सेवन माइनस चार दूनी आठ और चार बार एक सौ अट्ठाईस माइनस सात वन ट्वेंटी वन। तो सही आंसर रहेगा इसका सी। सत्य और असत्य कथन बताइए। एक्सेल में एम्परसेंड प्रतीक का उपयोग पूर्ण सेल संदर्भ को परिभाषित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल गलत। किसी एक्सेल सीट में सोलह से अधिक चार्ट नहीं इंसर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, और यहाँ पे बोला नहीं तो गलत। तो दोनों कथन असत्य रह गए, यहाँ पे सही आंसर रहेगा डी। निम्नलिखित में से कौन सी संगीत और वीडियो शेयरिंग साइट है? तो यहाँ पे ऑडियो वो है, यहाँ पे यूट्यूब। कौन सा है? यूट्यूब। गूगल का प्रयोग करते समय दोहरे मतलब कोट चिन्हों मतलब दोहरे कोट चिन्हों शब्दों को रखने के परिणाम से ऐसे वेब पेज आते हैं जिनमें होता है, तो उसमें जो होता है वो क्या होता है, शब्दों का वही क्रम होता है। निम्नलिखित में से किसे एक ऑनलाइन विश्वकोश के रूप में माना जाता है जो विषयों पर जानकारी प्रदान करता है? तो ये जो जानकारी प्रदान करता है ये कौन करता है? ये करता है विकिपीडिया। कोई वेब पेज ब्राउज करते समय कंप्यूटर पर सेव की गई फाइलों को इस रूप से संदर्भित किया जाता है, तो ये जो संदर्भित किया जाता है डाउनलोडिंग के रूप में किया जाता है। सही आंसर डी। सत्य असत्य कथन बताना है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होगा देखते हैं। इंक्रिप्शन लेयर ओएसआई मॉडल का एक महत्वपूर्ण लेयर है, बिल्कुल गलत। टीसीपी आईपी मॉडल में आईपी का अर्थ आईपी एड्रेस होता है, नहीं, इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है आईपी एड्रेस का, तो यहाँ पे रॉन्ग। तो यहाँ पे दोनों कथन यहाँ पे क्या हो गए, असत्य हो चुका है। चलते हैं नेक्स्ट 52, सेट मिलाना, निम्नलिखित का मिलान करें सेट वन और सेट टू, टीसीपी, यूडीपी और आईपी वर्जन फोर। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है आईपी वर्जन फोर, तो आईपी वर्जन फोर का जो एड्रेस होता है वो होता है थर्टी टू। तो यहाँ पे ए जिसके पीछे वो देख लीजिए, आपको सही आंसर आएगा यहाँ पे ए।
तो दोस्तों आज का सेशन यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में। तो चैनल को लाइक और शेयर कर दीजिए। Thank you.